महेंद्र सिंग धोनी हमेशा अपने फैसलों के लिए जाने जाते हैं और इस पार भी उनका एक फैसला काफी सुर्खियों में बना हुआ है एक तरफ उनकी टीम पूरे IPL में अच्छा प्रदर्शन कर रही थी दूसरी ओर जैसे ही IPL रद्ध हुआ महेंद्र सिंग धोनी इस पार प्रदर्शन से नहीं अपने एक फैसली की वजह से जाने जाने लगे हैं महेंद्र सिंग धोनी ने दरसल फैसला किया है कि जब तक CSK के एक एक प्लेयर्स को उनके घर के लिए रवाना नहीं कर दिया जाता या सारे players अपने घर के लिए रवाना नहीं हो जाते तब तक वो hotel नहीं छोड़ेंगे मतलब साफ है कि महेंदर सिंग धोनी hotel छोड़ने वाले आखरी शक्स होंगे CSK की टीम में Faf, Duplessis और Dwayne Bravo जैसे विदेशी खिलाडी खेलते हैं और ऐसे में इन सारे players के लिए जरूरी है कि वो अपने स्वदेश यानि ये लोग जहां के रहने वाले हैं वहां लोट जाए Faf, Duplessis, South Africa के रहने वाले हैं, Dwayne Bravo, Western East के रहने वाले हैं और ऐसे में इस वक्त विदेशों की flights रद नहीं इसलिए BCCI के सामने भी बड़ी चुनाओती है कि इन players को कैसे और कितनी जल्दी उनके घर भीजा जाए ऐसे में माही का कहना है कि सबसे पहले इन सभी वदेशी खिलाडियों को उनके घर भीजने की प्राथमिक्ता होनी चाहिए इसलिए तब तक महिंदर सिंग धोनी होटेल में रुखेंगे जब तक की सारे प्लियर अपने घर नहीं लोट जाते दरसल CSK टीम के एक member ने Indian Express को एक interview दिया था जिसमें कहा था कि माही ने सब का होसला बढ़ाया है और सब को ये भरूसा दिया है कि सबसे आखरी शक्स होंगे वो जो होटल छोडेंगे CSK ने 10 seat वाली chartered विमान की एक वैवस्था की है जिससे खिलाडियों को डिली से राजकोट और मुंबई यहां shift किया जा सके साथी बताये जारे कि कुछ प्लेयर्स को chartered विमान से चिन्नई से बैंगलूरू भीजा जाएगा और धोनी राची के लिए रवाना होंगे अभी आठ इंगलैंड के कलाड़ी हैं जो ब्रिटेन पहुँच चुके हैं ये सभी प्लेयर्स 10 दनों तक क्वारंटीन पे रहेंगे लेकिन अभी जो CSK में और प्लेयर्स हैं जो फसे हुए हैं स्वक भारत में उन्हें पहुँचाना महिंदर सिंग धोनी के लिए भी पहली प्रात मिक्ता बन चुकी है और असलिए मयंद सिंग्धोनी ने भरुसा दिया है कि वो सबसे आखरी शक्स होंगे जो होटेल छोड़ेंगे मतलब जब तक सारे प्लेयर्स घर नहीं पहुँचाते तब तक वो होटेल नहीं छोड़ने वाले